दुनिया में भारत का परचम फिर से लहराने जा रहा है। IMF की ताज़ा Report ने इस साल का सबसे बड़ा ऐलान कर दिया है। भारत, जो अभी दुनिया की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, 2025 तक जापान को पछाड़कर चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहा है। IMF के अनुसार 2025 में भारत की जीडीपी सात परसेंट से भी अधिक दर से बढ़ेगी। इसके मुकाबले जापान की जीडीपी ग्रोथ 0.3 परसेंट पर अटक जाएगी। ये साफ दिखाता है कि अगले साल भारत जापान को पीछे छोड़ देगा। साल 2025 तक भारत की जीडीपी 4.4 ट्रिलियन डॉलर से 4.5 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगी। ये विकास केवल चौथे स्थान तक आने तक ही सीमित नहीं रहेगा, बल्कि 2027 तक भारत जर्मनी को पछाड़ देगा। फिलहाल जर्मनी की अर्थव्यवस्था 4.7 ट्रिलियन डॉलर पर है और इसकी जीडीपी ग्रोथ 0.5 से 1 प्रतिशत के बीच रहेगी, यानी 2027 तक भारत आराम से जर्मनी को पछाड़ देगा। अगर भारत का विकास दर सात परसेंट से अधिक रहता है तो ये मुकाबला और पहले ही खत्म हो जाएगा। ये सफलता आर्थिक विकास के साथ साथ भारत की सोच, डिजिटल परिणाम, सही समय पर सही आर्थिक फैसले लेने की क्षमता को दिखाता है। जब भारत जापान को पछाड़ देगा, वह दिन हर एक भारतीय के लिए गर्व का पल होगा। IMF ने यह भी बताया गया कि भारत अब अमेरिका और चीन के बाद तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की राह पर है। ये विकास हर एक भारतीय के जीवन स्तर को ऊंचा उठाएगा और भारत को वैश्विक मंच पर एक मजबूत नेता के तौर पर स्थापित भी करेगा। खैर, ग्लोबल एजेंसीज कहती आई हैं कि भारत का एक्सपोर्ट पहले के मुकाबले कई गुना बढ़ गया है। ऐसे में सर्विसेज और मैन्युफैक्चरिंग मिलकर भारत को नई ऊंचाइयों पर ले जाने का दम रखते हैं। आर्थिक मोर्चे पर यह संकेत बखूबी मिल रहा है कि आने वाला वक्त भारत का है। ये आंकड़े सरकार के लिए राहत की खबर है। देखना ये होगा कि आगे अर्थव्यवस्था को कितनी मजबूती मिलती है। इस पर आपका क्या कहना है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें। देखते रहें Cool daddy show.